Hello my YT family, कैसे हो आप सब? आज मैं बहुत दिनों के बाद ये लॉन्ग वीडियो लेकर के आ रही हूँ। इस वीडियो में आपको बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा। मैंने यहाँ पे रोज़ nozzel का यूज़ करके बहुत ही सुंदर design बनाया है और ये केक जो था एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची के लिए था। इस केक का ऑर्डर देने customer खुद चलकर मेरे घर तक आए थे रात को आठ बजे के करीब। इस केक को बनाने के लिए customer ने इतनी सारी डिमांड रख दी कि मैं क्या ही बोलूँ। हम लोग तो होम बेकर्स हैं, तो हमें तो customer की हर एक छोटी बड़ी डिमांड को पूरा करना ही करना है। तो मैंने भी वही किया। इस केक को बनाने में मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया और ये design लास्ट में जो रेडी हुआ, आप देखोगे आगे की वीडियो में customer को इतना पसंद आया कि वो खुशी से उछल पड़े। यहाँ पर बिगनर्स के लिए एक टिप्स है कि जब हम केक के ऊपर क्रम कोटिंग करते हैं या फिर फाइनल आइसिंग करते हैं तो वहाँ पर हम केक बोर्ड का यूज़ ना करके एक प्लेट का यूज़ करेंगे ताकि हमारा केक बोर्ड जो है वो गंदा ना हो। जब केक को पूरी तरह से हम लोग आइसिंग कर लेंगे उसके बाद हम केक बोर्ड पे केक को शिफ्ट करेंगे। जो भी बिगनर्स हैं उन्हें केक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। यहाँ पर मैंने चॉकलेट गनाश बनाकर केक को पूरी तरह से कवर कर दिया है और रोज़ nozzel के यूज़ से एक एक करके मैंने इस तरह से रोज़ बनाया है, जो कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे हमारा केक जो है वो अभी पूरा पूरी तरह से रेडी नहीं हुआ है, अभी इसकी फाइनल डेकोरेशन बाकी है। और यहाँ पर मैंने बनाया है चॉकलेट का छोटा छोटा डेयरी मिल्क, मैं इसे डेयरी मिल्क ही बोलती हूँ। और उसके बाद हम इसे उसी केक पे अच्छी तरह से डेकोरेट कर देंगे। आप देख सकते हो इस तरह से मैंने एक एक करके चॉकलेट पीसेस को मैंने लगा दिया है। और अभी इस केक का फाइनल लुक अभी रेडी नहीं हुआ, अभी बहुत कुछ इसमें है, इसलिए आप वीडियो पे बने रहें। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये बताऊंगी कि इस केक का मैंने customer से कितना कॉस्ट लिया। और customer ने मुझे कुछ अपने बच्चे की पिक दिया था जिसका मैंने glossy print में प्रिंट आउट निकाला और उसके बाद में मैंने इस केक में लगाया है। इस आप वीडियो के लास्ट में देख सकते हो। और आपको अगर यह केक का design और मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो, मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करके जाएं और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।